Hello friends, welcome to my. मैं आप सबके साथ एक शेयर करूँगी DIY photo frame, जो कि एक फ्रेम नहीं है, बस जस्ट लाइक अ पोस्टर जो कि आप अपने घर में कहीं भी हैंग कर सकते हो। इसके लिए मैं ले रही हूँ एक Fevicol, double sided cello tape, एक normal white cello tape transparent वाले, और एक सीज़र और जस्ट photographs जो हमें चाहिए, और एक ले रही हूँ मैं चार्ट पेपर। अब सबसे पहले हम इन photographs को अरेंज कर देंगे कि हमें इन्हें किस तरह से चिपकाना है। पहले हम अरेंज करके देखेंगे, फिर उसके बाद हम इन्हें स्टिक करेंगे चार्ट पेपर पे। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से अपने फ़ोटोज़ को अरेंज कर लिया है। मैं इसी तरह से इनको स्टिक करूँगी। स्टिक करने के लिए मैं ले रही हूँ डबल साइडेड सेलो टेप, जो कि मैं एकदम छोटे-छोटे पीसेस में कट करूँगी। बहुत बड़े नहीं होने चाहिए, छोटे होने चाहिए, आप देख सकते हैं। और उनको मैं पहले सारे फ़ोटोज़ पे स्टिक कर दूँगी एक साइड से। हमें फ़ोटोज़ को पूरा नहीं हटाना है, जस्ट हम जहाँ पे हमने उन फ़ोटोज़ को चिपकाना है वहीं पे हम उसे उल्टा करके इस तरह से रख देंगे, ताकि वापस से फिर हमें उठाकर उन्हें पेस्ट करने के लिए फिर से अरेंज ना करना पड़े। तो वहीं पे वो रखे होंगे तो हम जस्ट उनके ऊपर वाला जो हम टू साइडेड होता है ना, तो सेकंड वाले में जो स्टिकर लगा होता है वो हम रिमूव करेंगे और जस्ट फ़ोटो को वापस से सीधा करके वहीं पे स्टिक कर देंगे। इस तरह से मैं अपने सारे फ़ोटोज़ को वापस आप देख सकते हैं जहाँ वो है वहीं पे बस उनको सीधा करके चिपका दे रही हूँ। तो इससे एक बैलेंस तरीका रहता है कि हमारे फ़ोटोज़ इधर-उधर नहीं होंगे, हम एक सिस्टमेटिक वे में उसे स्टिक कर लेंगे। तो ये देखिए, मैं अपने फ़ोटो सारे फ़ोटोज़ को स्टिक कर रही हूँ, जैसे मैंने अरेंज किया था बिल्कुल उसी तरह। ये एक DIY पोस्टर है फ्रेंड्स, अगर आप इसको चाहें तो फ्रेम भी बना सकते हैं। मैं फ्रेमिंग का एक अलग वीडियोस आपके साथ शेयर कर दूंगी। मैं यहाँ पे एक पोस्टर रेडी कर रही हूँ अपने बेबी, बेबी के सारे photographs के साथ। ये देखिए, मैंने सारे फ़ोटोज़ को स्टिक कर लिया है, ये अच्छे से स्टिक हो गए और बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। आप इनको चाहें तो एज इट इज़ वॉल पे जो पिन्स आते हैं, वायर पिन्स, उन, उनकी हेल्प से स्टिक कर सकते हैं, या फिर टू साइडेड सेलो टेप से स्टिक कर सकते हैं, या फिर इसमें एक थ्रेड लगाकर आप hanging भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इन्हें थोड़ा ज़्यादा सिक्योर करने के लिए कि फ़ोटोज़ ख़राब ना हो, उन पे डस्ट ना लगे, इसके लिए मेरे पास एक पड़ी थी बड़ी सी थैली किसी सामान की, जो कि मैं उसके अंदर इस पूरे चार्ट को डाल दे रही हूँ और फिर उसे अच्छे से सिक्योर कर दूँगी सेलो टेप की हेल्प से, ताकि फ़ोटोज़ बिल्कुल भी गंदे ना हो और ख़राब ना हो, बाद में हम इन्हें रीयूज़ कर सकें। ये देखिए, इस तरह से मैं इनको एडजस्ट करके अच्छे से, बिल्कुल भी इधर उधर से ये सिकुड़े हुए से नहीं होने चाहिए, अच्छे से करके फिर इन्हें जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे फोल्ड करके और मैं ट्रांसपेरेंट वाले जो सेलो टेप मैंने लिया था उससे इसको स्टिक कर दूंगी।
ये देखिए, मैंने स्टिक कर दिया है। अब हमारा जो DIY photo frame है, फ़ोटो चार्ट है, photo wall hanging है, वो बिल्कुल बनकर रेडी है। बहुत ही प्यारा लग रहा है, मुझे तो बहुत पसंद आया फ्रेंड्स। अगर आपको भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे वीडियो को, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.